So hey guys xtreme है तो एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज हम लोग खेल रहे हैं Ark Survival evolved फिर से और ये धीरे धीरे गोरीला बनते जा रहा है यहाँ पर। तो पिछले एपिसोड में हम लोगों ने एक टेक पैरासोट टीम किया था जो कि ये रहा टेकी हमारा। तो मुझे पता चला ये फीमेल है और मैं बोल रहा था कि इसका सैडल अच्छा नहीं है तो मुझे ये सैडल का स्किन मिल गया। पता नहीं मुझे कहाँ से मिला बट मैंने गेम ओपन किया तो मेरे इन्वेंटरी में शो कर रहा था। रुको मैं सैडल का स्किन दिखा देता हूँ। तो ये है वो स्किन, पता नहीं मेरे इन्वेंटरी में ये कहाँ से आया। बस मैंने थंबनेल का फोटो लेने के लिए गेम ओपन किया और मैंने देखा ये सैडल मेरी इन्वेंटरी में है, मतलब सैडल का स्किन बढ़िया लग रहा है जो कि कपड़ा सा ऐड हो गया है थोड़ा रंग बिरंगा। तो मैं जो पहले एपिसोड में बोल रहा था कि मैप में मेरा पॉइंटर शो नहीं कर रहा, तो इस वीडियो में एक कमेंट आया था, तो मुझे शायद ये ऑप्शन सिलेक्ट करना है शो मैप प्लेयर लोकेशन। और thank you so much comment करने के लिए। ओके, तो अब हमारा पॉइंटर शो कर रहा है जिससे बहुत हेल्प मिलेगी एक्सप्लोर करने में। तो मैंने बेस पे थोड़ा बहुत काम किया था, मुझे भी नहीं पता मैं क्या बना रहा हूँ, बस एक बक्सा सा बन गया। मैं ऑफ कैमरा थोड़ा बहुत एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ कि बेस का डिजाइन कैसा ठीक रहेगा। तो आज हमें बेसिकली दो डायनोस को टेम करना है और मेटल के टूल्स बनाने हैं हमें। तो मुझे थोड़ी बहुत बेरीज चाहिए क्योंकि बेरीज से ही ट्राइक और उसका नाम क्या था, वो कछुआ टेम होगा, मैं उसका नाम भूल चुका। तो एक एक करके काम कर लेते हैं। तो मैं पहले टेम करने वाला हूँ उस कछुए को क्योंकि इजी टारगेट है बहुत। फिर मुझे थोड़ी बहुत मेटल की चीजें बनानी है और फिर मैं टेम करूंगा ट्रैक को। चलो स्केड्यूल तो बना ली हमने, अब पता नहीं वो कछुआ कहाँ पर मिलेगा। ओके यहाँ पर है एक, अच्छा carbonemys था इसका नाम, मैं भूल चुका था। ये 45 लेवल का और ये 25 लेवल का। मुझे लगता है कि मैं अगर एक को मारूँ तो दूसरा भी मुझे मारने चला आएगा। मार के देखते हैं। हाँ दोनों ही मुझे मारने आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। इन्हें मारना तो बहुत ईजी है, बहुत स्लो है ये। ट्राइक को मारना थोड़ा सा चैलेंजिंग होगा, इतने पास मत आ मेरे। एक तो बेहोश होने वाला है शायद, वही तू भी पास मत आ। अच्छा एक बेहोश हो गया। 360 शॉट, फोर्टनाइट खेला है बेटा मैंने, सबसे पहले मरा था वो अलग बात है। ओके तो दोनों बेहोश हो गए यहाँ पर। मैं स्टोन एरोस कलेक्ट कर लेता हूँ। तो ट्रैंक एरोस को मार के हम लोग स्टोन एरोस कलेक्ट कर सकते हैं और उनको रिसाइकल करके फिर से ट्रैंक एरोस बना सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी चीज है। ओके ये फीमेल है, ये भी फीमेल है, दोनों सहेलियां घूम रही थी यहाँ पर, बट अनफॉर्चुनेटली एक को मुझे मारना पड़ेगा। इनसे केराटिन मिलते हैं, इसके इन्वेंटरी में खाना रख देते हैं 45 लेवल वाले के। इसे टेम करने से ज्यादा चैलेंजिंग इसको बेस में ले जाना होगा शायद, क्योंकि बहुत स्लो है भाई ये। अगर मैं इसे टेम नहीं करता तो भी चलता, बट हम कोशिश करेंगे ज्यादा से ज्यादा डायनोस टेम करने की। यहाँ पर कितने लेवल वाला है देखते हैं, 90 लेवल भाई, उसे मारो। रुको बेरीज निकाल चुपचाप। <laughs> मैं इस पे चढ़ गया गाइस, देखो टेम करने की तो जरूरत ही नहीं है और सैडल की भी जरूरत नहीं है, मैं गिर भी नहीं रहा। और I think ये भी बेहोश होने वाला है क्योंकि मेरे एरोस खत्म। भाई बेहोश हो जा जल्दी से, मुझे इससे काम चलाना पड़ेगा।
ओके, बेहोश हो गया। तो टेम करने का एक और तरीका होता है, हम यहाँ पर वेट कर सकते हैं इसके फूड के कमने का, बट हम ऐसा नहीं करेंगे। तो फूड अगर कम होते हैं तो बहुत जल्दी खाते हैं और बहुत जल्दी टेम होते हैं डायनोस। ये तरीका बहुत सारे डायनोस पर लागू किया जाता है। इन मीट्स को स्प्लिट कर देता हूँ मैं, क्योंकि ट्राइक को टेम करने के लिए नार्कोटिक्स चाहिए होंगे मुझे। बेरीज खाने से फूड बढ़ता ही नहीं, एकदम ही थोड़ा सा बढ़ता है। तो मैं बेस पे वापस आ गया क्योंकि मुझे लगता है कि मुझे थोड़े बहुत नार्कोटिक्स चाहिए होंगे उस कछुए को टेम करने के लिए। अच्छा, मुझे लगता है कि नार्कोटिक्स के अलावा भी हो जाता। ये कितने लेवल का है देखते हैं। ए, ये तो 50 लेवल का है। You noob. मारना नहीं था मुझे, सॉरी अंकल जी। हेड बट मार रहा है बे। अच्छा भूल गया मुझे, चलो सवारी करते हैं फ्री की। <laughs> क्या कर रहा हूँ मैं भाई। ओके, तो यहाँ पर 35 लेवल हो गया। पिस्तौल और राइफल भी खुल चुकी है, बहुत बढ़िया। बट ये सभी बनाने में अभी टाइम है, तो ज्यादा एक्साइटेड मत होना। और ये कछुआ मुझे कहाँ पर लेके जा रहा है भाई, रुक जा। ये बादल पिछले एपिसोड से ऐसे ही है, इसे भाई टेम होने में टाइम लगेगा। मैं बोल रहा हूँ तब तक बेस पे जाके थोड़ा बहुत काम कर लेते हैं। अच्छा, तो पहले मुझे एक फोर्ज बनाना है। इसके सामान तो काफी ईजी है। ओके, बन गया एक फोर्ज, और इस फोर्ज को मुझे प्लेस भी करना पड़ेगा। ओके, ऐसा ठीक है। तो अब मुझे चाहिए थोड़े बहुत मेटल। टेकी को लेके जाते हैं, कोई खतरनाक सा डायनासोर ना हो बस। तो यहाँ से हम लोग कलेक्ट करेंगे मेटल और इन मेटल को डालेंगे हम लोग इस फोर्ज पे। और वुड और थैच भी चाहिए होगा हमें। तो यहाँ पर मेटल पकना शुरू हो जाएगा। ये पकना शुरू क्यों नहीं हुआ भाई? हेलो, क्या हो रहा है? ओके ओके हो रहा है, बट कहीं पर कुछ साइन वाइन नहीं दिखा रहा। और यहाँ पर मेटल इंगट बनना शुरू हो जाएगा। तो स्मिथी बनाने के लिए हमें चाहिए होगा पांच मेटल इंगट। तो यहाँ पर बहुत सारे मेटल इंगट बन गए। और मुझे क्या क्या चाहिए? हाइड और स्टोन। ओके, तो बना लेते हैं एक स्मिथी और इसे प्लेस करते हैं यहाँ पर। ओके, अब मैं यहाँ से बहुत सारी चीजें बना सकता हूँ, बट इन सारी चीजों के मुझे ब्लूप्रिंट खोलना पड़ेगा इनग्राम पॉइंट से। तो जिन जिन के मैंने ब्लूप्रिंट ओपन किए हैं वो ऐसे दिखाएंगे, और अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँ तो जिन जिन के मैंने ब्लूप्रिंट खोले हैं वो वही दिखाएंगे सिर्फ। और इन्हें बनाने के लिए मुझे मेटल चाहिए होगा बहुत सारा। तो ऑफ कैमरा मुझे बहुत सारा मेटल कलेक्ट करना पड़ेगा। पिकेक्स बनाने के लिए मुझे एक मेटल इंगट चाहिए, हो जाएगा। हैचेट के लिए आठ। ओके, तो पहले पिकेक्स और हैचेट बना लेते हैं। वुड, हाइट और मेटल इंगट, एक पिकेक्स और एक हैचेट। अच्छा, पिकेक्स नहीं पिक बोलते हैं भाई। तो गाइस हम लोग अपडेट हो चुके हैं स्टोन से मेटल पे। देखते हैं मेटल से ये कितनी जल्दी मरता है। ओके, मर भी गया। इनका डैमेज बहुत अच्छा है, बट मुझे स्वॉर्ड बनाना है। कॉम्बैट में स्वॉर्ड और गन्स बहुत काम के हैं, बहुत ज्यादा डैमेज है इनका। स्वॉर्ड बनाने के लिए मुझे पचास मेटल इंगट चाहिए। अभी तो मैंने उतने कलेक्ट नहीं किया है। अभी तो मुझे ये बनाना है मेटल सिकल, जिसके लिए मुझे थोड़ा बहुत और मेटल लाना पड़ेगा। इस मेटल के पिक से तो काफी ज्यादा मेटल मिल रहा है, बट मेरा वेट फुल हो गया है यहाँ पर। थोड़ा बहुत फेंकना पड़ेगा मुझे। एक बार अगर ट्राइक मिल जाए उसे as a weight lifter use कर सकते हैं। और मुझे पानी चाहिए। कूद तो गया मैं, अगर पिराना हुए तो मैं खत्म। वैसे डरने की बात नहीं है, हमारे पास मेटल पिक और मेटल हैचेट है, टकला फोड़ देंगे अगर आए तो। तो इन सारे मेटल को पिघलाते हैं। तो यहाँ पर सत्रह इंगट बन चुके और इनसे मुझे बनाना था ये सिकल, तो बना लेते हैं इसे भी। ओके, तो सिकल आ गया हमारे पास।
और इसे रखते हैं यहाँ पर। तो अगर आप लोगों को नहीं पता तो बता दो, सिकल से जो है ज्यादा से ज्यादा फाइबर कलेक्ट होता है। यहाँ पर देखो सब फाइबर ही कलेक्ट हो रहा है, बेरीज नहीं मिलता इससे। तो ये एक बहुत ही अच्छा टूल है फाइबर कलेक्ट करने के लिए। मुझे एक मिनट भी नहीं हुआ और यहाँ पर 900 के करीब फाइबर कलेक्ट हो गए। और अभी मुझे बनाना है थोड़े बहुत ट्रैंक एरोस ट्राइक को पकड़ने के लिए। I think 26 enough होंगे। तो चलते हैं एक अच्छा सा लेवल वाला ट्राइक ढूंढने। और गाइस यहाँ पर हमारा carbonemys टेम हो चुका, इस पर राइड करने के लिए सैडल की जरूरत होगी, बट फिलहाल तो इसे बुला लेते हैं। रुको, ऐसे नहीं बुलाते हैं क्योंकि ट्राइक अगर हमें मारे तो ये ट्राइक के साथ लड़ने लग जाएगा। इसे फिलहाल यहीं पर रखते हैं, जाते वक्त ले जाएंगे। बट ये ट्राइक कहाँ पर मिलेगा मुझे? मेरे बेस के वहाँ पर एक था लेकिन 15 लेवल का था, तो इतना कम लेवल का तो मुझे नहीं चाहिए। ये वाटरफॉल कितना सुंदर लग रहा है। 85 लेवल का टेरानोडॉन। टेरानोडॉन अगले वीडियो में टेम करेंगे ताकि हम लोग उड़ पाए और मैप को एक्सप्लोर कर पाए अच्छे से। और ऐसा फॉरेस्ट में जाने से मुझे रुको, यहाँ पर एक ब्रोंटोसॉरस है, इसे देख के मुझे अपना लालच नहीं संभला जा रहा, पता नहीं क्यों। और ये यहाँ पर आ भी नहीं सकता भाई, आ नहीं सकता ना तू। रुको रुको रुको, ये तो आ रहा है बे। ओए मता मता इधर, मैं नहीं हूँ यहाँ पर। मैंने इसका लेवल भी चेक नहीं किया वैसे। ये भाग रहा है शायद, रुको बेहोश होने वाला है शायद। नहीं भाग नहीं रहा, अरे जमीन के अंदर से मार रहा है। I think मुझे बहुत सारे ट्रैंकर्स लगेंगे इसे मारने के लिए, बेहोश करने के लिए, और मैं इससे फोकट में लड़ पड़ा। अरे मेरे ट्रैंकर्स खत्म। यहाँ पर एक 45 लेवल का ट्राइक है, मैं सोच रहा हूँ इसे क्यों ना टेम कर ले, क्योंकि मैं बहुत देर से ढूंढ रहा हूँ, मुझे कोई ट्राइक नहीं मिल रहा। ओके तो गाइस इस ट्राइक को टेम करने की कोशिश करते हैं। मैं देखता हूँ अगर मैं किसी पत्थर पे चढ़ पाऊँ तो। I think इस पत्थर में मैं चढ़ सकता हूँ। हाँ चढ़ गया, चलो बहुत बढ़िया। अब मारते हैं उसे। मुझे तो लगता है कि मैं सेफ हूँ, बस ये किसी तरफ से चढ़ ना जाए। कहाँ पर है ये? बॉडी दिखा भाई। I think ये बेहोश होने वाला है। चलो हो भी गया। ये तो बहुत इजी था क्योंकि कम लेवल का है और मुझे ज्यादा लेवल का मिल भी नहीं रहा। तो बेरीज रख देते हैं इसकी इन्वेंटरी में और थोड़े नारकोटिक्स। अब पता नहीं टेम होने में कितना टाइम लगाएगा। चलो 4% तो हो गया। इसका सैडल बना सकता हूँ क्या मैं? हाइट चाहिए मुझे थोड़ा बहुत, वो तो मिल ही जाएगा। ओके तो हम इसे बना सकते हैं, बना लेते हैं। अरे मैंने रैप्टर सैडल क्यों बनाया भाई, मैं बहुत बड़ा बुद्धू हूँ।
ये जैसे पता ही नहीं था हमें।
मुझे बनाना था ये वाला, मैंने बना दिया रैप्टर का सैडल। ओके तो गाइस यहाँ पर हमारा triceratops टेम हो चुका है। यहाँ पर इसका नाम triceratops है। I think ark mobile में तो सिर्फ ट्राइक था। तो ट्राइक का सैडल बनाने के लिए मेरे पास एक हाइट कम है। मुझे इस ट्राइक की बलि चढ़ानी पड़ेगी, बट ये कहीं मुझे ही ना मार दे, तो इन दोनों को लड़ने देते हैं। अरे भाई नहीं नहीं भाई, मार ही देता मुझे ये। हेल्थ देखो मेरी, हड्डी पसली तोड़ दी इसने। तो बना लेते हैं ट्राइक का सैडल। और गाइस अगर आप लोग चाहो तो इसका नाम कमेंट में लिख देना, मैं रख दूंगा अगर कोई नाम मुझे पसंद आए। तो इसको पहना देते हैं ये सैडल, इसका लेवल अप हो गया, वेट बढ़ा देते हैं इसका। तो अब करते हैं इस पे सवारी, बहुत बढ़िया। बट ये ग्रीन ग्रीन क्या हो रहा है? I think कोई ग्लिच होगा शायद। हाँ ग्लिच ही है। इसका स्पीड और स्टेमिना तो बहुत बेकार है, बट कोई नहीं, अगर मुझे ऑफ कैमरा कोई ज्यादा लेवल वाला मिले तो मैं उसे भी पकड़ लूंगा। तो गाइस मैं सोच रहा हूँ आज के लिए यहीं तक रखते हैं। आज हम लोगों ने एक carbonemys और triceratops को टेम किया और मेटल की चीजें भी बनाई हम लोगों ने। तो डे बाय डे अपग्रेड हो रहा है थोड़ा थोड़ा करके। और ये ट्रैक दिखने में भी अच्छा लग रहा है वैसे।
सिर्फ मैं उस कछुए को अभी तक बेस पे नहीं लाया, बट वो टास्क बहुत ही चैलेंजिंग है क्योंकि वो बहुत ही स्लो है। तो ऑफ कैमरा मैं उसे ले आऊंगा। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर देना, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं अगले नए वीडियो में Ark Survival evolved के। ये तू मिट्टी क्यों खा रहा है बे?